तो पूरे प्रशन को ध्यांज दिखेगा और ट्राई किजएगा पूरे प्रशन साही करने का पहला को इंडियर प्रशन को इसकी रचना किसके द्वारा की गई है बहुत बार यह प्रशन आया हुए परिच्छा में दोस्तो सुभास चंदर बोस के द्वारा यह रचना की प्रशन को जो सबसे पहला नोवल पुरिसकार दिया गया belum दूसरा कि नीओज़ट विसमें आउसर की संवारे में बताया गया दोस्तो कॉस्ते आर्टिकल नूमबर 16 में इसके बारे में बताया है और सो ऑगर आपसे 17 की बात करिया तेचुण नूमबर3 दकी 13 का किश अनु दोस्तों यहां पर article के अगर बात की जाएगी जो हमारे remedies है option number B, article number 32 में उसे, लेकिन अगर कभी भी आनुचेद की बात न की जाए और इसमें Doctor Bheimraaf Mediker की बात न की जाए, चौछाथा कुशन देखिए भारत समिधान के अभिभावक के रूपे तो तुम लोग किसे जानते हैं तो भारती समिधान का एक दरीके से जो गारजीयन है वो कौन है दोस्तो जी यह है यह है दोस्तो भारत का सरवोच नियाल है और भारत के चीप जस्टिस ऑफ इंडिया इसमैं 50 बिन दोस्तो किया है तो उनका नाम दोस्तो हो जाएगा लगातार तात्कालिक शीम है वम् सुन्दरवन कहां पाई आता है यह दोस्तों यह है आपका पर्ष्चम मंगालिस का सग्ण सर हो जाएगा चट्वों को से दगे सलीम अली राष्टी पार्क किस राज में सते थे थे दोस्तों सलीम अली राष्टी पार्क आपका हो जाएगा और यहां पर दोस्तों एक नेशनल पार्क बहुत इंपोटन है जिसका नाम है दची ग्राम काफी बार यह भी देखी पूछा गया है इस वीडियो को PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारे टेलिग्राम से उस टेलिग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बाक्स में दिया है बहुत सारे इंपोटन नोट्स भी लगाता है आपको वहां पर मिल रहा है तो आप उस लिंक को क्लिक करके डारेक्ली टेलिग्राम प कीरियार नदी किस राज में बहोता है builder a is the rider. अब को बुता है nasalo ka बगीचा यहां पर सबस्यादा काजू का उत्पादन होता है सबसे ज्यादा दिखे teak alachee का उत्पादन होता है, सबसे आदा rubber का उत्पादन होता है, सबसे आदा नारियल का उत्पादन, इन सभी के दिखें उत्पादन में पहले नंबर पे, और इसे दिसे मसालों का बगीचा कहते हैं, कारबेट राष्टि उध्यान का, आपना जल किस नधी में से प्राप्त करता है, यह राम गंगा नधी से लाम, पहला वित्थ आयो, घठन किस वर्स किया गया था, सबसे पहला जो वित्थ आयो को उगँः की अगया था सन 1951 में, बीस question का बिल्कुल correct answer हो जाएगा Polo सरप्रतम दूस्तों कहां खेला गया तो दूस्तों यह जो खेल है यह फारस इरान देखिए सबसे पहले खोला गया A is the correct answer दूस्तों आपके upcoming jamption के लिए बहुत ही important यहां पे कुछ e-books हैं जो मेरे द्वारा बनाएगे हैं समारी टीम की द्वारा जैसे जीके को आपको पूरा cover करना है तो topic वाज आपको मिल जाएगा सत्तर topic है आपका पूरा IC में खतम हो जाएगा इसलिए मैंने इसका नाम all-in-one रखा है आप इसे ले सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है पूरा लेके revision करते रही है और देखें 500 question आपको GK के मिल जाएंगे बित सूपर गेस question आपके examination के लिए सारा solution के साथ दिया अगर आप ये 500 कर ले रहे हैं आपका math लगबग सारा question आता है देखें पूलैंड की जो मुद्रा उसे हम लोग बोलते हैं जोल्टी याद रखेंगे जो की लोटी बोलते हैं बी इस दे करेक्टन से 给 मुत्या पहले बौट संग के लिए किसे नामित किया था जिया दोस्तों इन्होंने नामित किया था महाकस्यप को एजक किसे, नामित किया था तो managingा को सविधान की किस अनूछेत में धर्म मूल वन से जाती लिंग रंस्धान की खण्द पर भीषदभाव का प्रतिसेत की बरह में बताया गया है तो जी हां दोस्तों इस कोशन का से हिंचर हो जाएगा आर्टिकल नंबर 15 है अनुछेत 15 में दोस्तों यह बताया गया है जैन धर्मक में पूर्ण ग्यान का अर्थ दोस्तों क्या है जैन धर्मक में पूर्ण ग्यान का अर्थ दोस्तों क्या है जैन धर्मक में दोस्तों पूर्ण ग्यान का अर्थ है कैवल्य क्या बोलते हैं पूर्ण जिसे प्राफ्ट होता है वो बोला जाता है कैवल्य सब्सक्रा किस अनुच्यद में अपराधों के लिए दोसियों के संबंद में सनक्षण के बारे में बताया गया दोस्तों तो यहां पर किस अनुच्यद में देखिए कहा जा रहा है तो आर्टिकल नंबर 20 हो जाए गया इसकोश्यन में देखिए अपका A is the right answer नाम बदलकर क्या कर दिया गया जी हाँ, इसका नाम चेंज किया गया है, तो इसका नाम दोस्तो क्या किया गया है, इसका नाम चेंज करके किया गया है, स्यामा प्रसाद मुखरजी टरनल के नाम पर, क्या किया गया है, स्यामा प्रसाद मुखरजी टरनल, बीसवान देखे, सबसे अधिक मुस्लिम आबादी वाला देश दोस्तों कौन सा है सबसे अधिक मुस्लिम अबादी वाला देश दोस्तों आपका स्थी हो जाएगा इंडोनेसिया जापे सबसे अधिक दॉस्तो मुस्लिमाबादी है इंडोनेशिया मैं एक किसों Gobstranblick कंचन जंगा नेस्टल पार कहां पे हैं तो तो देखें यहां पर सिक्किम में और कंचन जंगा उसकी उचाहिए 156 मेटर वह दिखें इभ्लेष चिह मंगोलिया देषिक जो मुद्रा का नाम दोस्तों क्या है तो मंगोलिया देश के जो मुद्रा है वो है तुग्रिक हो जाएगा इसका एंसर तो अगर आपसे पूछा जाएगा अमेरिका के घास के मैदान को क्या बोलते हैं तो अगर आपसे पूछा जाएगा अमेरिका के घास के मैदान को क्या बोलते हैं तो इनसे भी आपसे बताईए क्या लगता है क्या हो वह कौन सा महादीफ है जहां से कर्क एवं मकर्रेखा निकलती है वह कौन सा कॉंटिनेंट है आप से पूछा जा रहा है जी हां दोस्तों से इंसर की बात करें तो अफ्रिका दोनों यहां से देखिए जो की कर्क रेखा और मकर्रेखा दोनों निकलती है भारत में देखिए ट् जनी ग्रह का देखें तो टाइटन जो सबसे बड़ा उपग्रह माना जाता है और सबसे ज्यादा उपग्रहों की संख्या आप से बात की जाएगी तो सणी के पास ही है सबसके समग sekadar के अधिकार के बारे में बताया गया है तो समिधान के किस अनुचेत में दोस्टों जी हाँ तो अनुचेत ौप्सर नमबढ़ डी हो जाएगा इसे में दिखें विधी के समझ्झ समान्ता कि अधिकार को बताया गया है उन्तीसों कोशन देखे double fault का संबन दोस्तों किस खेल से है अक्सर जो wise उपयोग किया आते हैं बोली जो है उनकी जो use होती है दोस्तों तो tennis में देखे double fault का इस्तमाल किया आता है D is the right answer universal brotherhood दिवस दोस्तों हम लोग कब मनाते हैं universal brotherhood दिवस हम लोग कब मनाते हैं दोस्तों यह हम लोग सितंबर के महिने में 11 सितंबर को मनाते हैं C is the correct answer 21 कोशन देखे समिधान के किस अनुच्वेद में उपाधियों के अंत के बारे में बताया गया है कौन सा article है यह दोस्तों यह article हो जाएगा article number 18 इसमें उपाधियों के अंत के बारे में बताया गया है 32 कोशन के सबसे बड़ा द्वीब कौन सा है तो सबसे बड़ा द्वीब दोस्तों कौन सा हो जाएगा Greenland हो जाएगा D is the right answer जो कि सबसे बड़ा द्वीब माना जाता है 33 कोशन देखिए राज ये पुनरगठन आयोग के अध्यक्स दोस्तों कौन थे तो राज ये पुनरगठन आयोग के जो अध्यक्स थे दोस्तों वो थे फजल अली ए हो जाएगा इस कोशन के सबसे इंचर वो कौन थे फजल अली थे 34 कोशन नाथुला दर्रा भारत के किस राज में इस्तित है अगर आपसे पूछा जाएगा नाथुला दर्रा भारत के किस राज में इस्तित है दोस्तों ये सिक्किम में इस्तित है नाथुला एंजेलेपला दोनों याद रखेगा, वो कहां अस्तित है, सिक्किं में अस्तित है, स्वेट कोईला दोस्तों हम लोग किसे कहते हैं, स्वेट कोईला, दोस्तों स्वेट कोईला हम लोग बोलते हैं, जल विद्धूत को, यहाँ पर याद रखेंगे, C is the right answer, बहुत लोग इसको अलग-अलग स्वेट के सेंसर करते हैं, लेकिन जल विद्धूत को बोलते हैं, चिनियात्री फायान किसके काल में आया था बारत में, भारत के बारत बर्दूद स्वेट प्रदूद तो चीनियात्री फायान था, वो गुप्त-काल में आया था, भी is the right answer, ठीक है, गुप्त-उसासन के का दिल्ला महिल complete फिरिज पिली है की अन्यादिस को बनाए को बनाया गया है । ढुर्रीक्ताि के बारे बारे में दोरों बताया गया है नागुरिक्ता के बारे में यह यह आर्टिकल नंबर पांच में बताया गया है ची स्काल का बिल्कुल ग्म News का संण करेक्ट ऑटी गोल्ड कप किस खेल से संबंदित है दूस्तों इसका संबंद होकी से हो जाएगा सी इस दे राइट असर दूस्तों यह आपको सेसं कैसा लगा कमेंट करके बटाइए पसंद आद दोस्तों तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा सेयर करते रहेए दूस्तों के साथ और चैन